अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो मैंने Biochemistry से लिया है, nucleic acid and nucleotides. Nucleic acid and nucleotides. Nucleic acid क्या होते हैं? न्यूक्लिक एसिड के दो टाइप्स होते हैं। डीएनए होता है जिसे हम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड कहते हैं, and number second is the RNA, ribose nucleic acid. अब अगर न्यूक्लिक एसिड की सेकंड डेफिनेशन की बात करें या सेकंड डेफिनेशन हम बताएं तो कैसे कह सकते हैं? Transmitters of genetic information. इसके ज़रिए क्या होता है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन हमारे नस्ल ब नस्ल ट्रांसफ़र होते रहती है। अब न्यूक्ल अगर डीएनए की बात करें तो वो क्या करता है, आइडेंटिटी को मेंटेन करता है डिफरेंट स्पीशीज़ की। और डीएनए जो है हमारा ऑर्गेनाइज्ड है किसमें, जीन्स में। और जीन्स क्या होते हैं, ये फंडामेंटल यूनिट्स होते हैं जेनेटिक इन्फॉर्मेशन के। ये प्रोटीन की सिंथेसिस में जीन्स हमारे प्रोटीन की सिंथेसिस को कंट्रोल करते हैं जीन्स। और अगर यहाँ आप देखें तो डीएनए है, डीएनए से हमारे पास क्या बन रहा है, आरएनए, और आरएनए से हमारे पास क्या बनता है, प्रोटीन। तो और ये न्यूक्लिक एसिड को पॉलीमर्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स भी हम कहते हैं। अब न्यूक्लियोटाइड्स क्या हैं, अब आ जाते हैं यहाँ न्यूक्लियोटाइड्स किस किस से कंपोज्ड हैं। नाइट्रोजनस बेस आते हैं उसमें, पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट। अब हम इनको लाइन वाइज डिस्कस करेंगे। नाइट्रोजनस बेसिस, अब लाइन वाइज डिस्कस करें। नाइट्रोजनस बेसिस हमारे कुछ होते हैं, वो भी हमारे न्यूक्लियोटाइड में पाए जाते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स में पाए जाते हैं। दो तरह के नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं, यहाँ पे मैंने जस्ट तीन शो किए हैं, लेकिन मतलब टाइप्स टू होते हैं, प्यूरिन्स एंड पैरामिडीन्स। तो ये प्यूरिन्स में हमारे कौन से आते हैं, एडिनिन आता है एंड गुआनिन आता है, और पैरामिडीन में हमारे तीन आते हैं। ये दोनों जो है एडिनिन और गुआनिन आरएनए और डीएनए दोनों में पाए जाते हैं। बट पैरामिडीन्स में अगर बात करें तो साइटोसिन है, वो हमारे साइटोसिन जो है हमारे दोनों में पाए जाते हैं, और एक इसमें यूरेसिल आता है जो कि आरएनए में पाया जाता है, और दूसरा जो हमारा थायमीन है वो हमारे डीएनए में पाए जाते हैं। सही है, मैंने यहाँ पे मतलब मैं यहाँ नेक्स्ट पे इसमें मैंने शो किया है, ये हमारे पास थायमीन है जो कि डीएनए में पाया जाता है, और जो ये यूरेसिल है ये हमारे किस में पाया जाता है, आरएनए में। इन दोनों में डिफरेंस जस्ट एक मिथाइल ग्रुप का है, थायमीन में एक्स्ट्रा मिथाइल ग्रुप है जो कि यूरेसिल में नहीं है। ठीक है, ये हमारे डीएनए में पाया जाता है और ये आरएनए में। अब आ जाते हैं tautomeric form of forms of purines and pyrimidines कौन से होते हैं। जो भी कंपाउंड या मॉलिक्यूल लैक्टम या कीटो फॉर्म या लैक्टिम या इनोल फॉर्म मतलब एग्जिस्ट करते हों, हम उन्हें कहते हैं टॉटोमेरिक फॉर्म। जो हमारे प्यूरिन्स एंड पैरामिडीन्स हैं उनमें जो ऑक्सो ग्रुप होगा वो वो एग्जिबिट करेंगे कौन से, लैक्टिम फॉर्म या लैक्टिम, दोनों में से एक हो सकता है। अब आ जाते हैं जिसमें कीटो होगा तो वो लैक्टम होगा, लैक्टिम होगा, लैक्टम होगा, और जो हमारा इनोल होगा वो लैक्टिम होगा। अब यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने एक लिया है साइटोसिन का, ये इसकी लैक्टम लैक्टम फॉर्म है और ये लैक्टिम फॉर्म है। ये आप देख सकते हैं ग्रीन कलर में मैंने शो किया है। ये ऑक्सो ग्रुप है, जिस जो भी जिस ग्रुप में भी जिस बेस में भी ये प्रेजेंट होगा ऑक्सो ग्रुप वो वो एग्जिबिट करेगा क्या, लैक्टिम एग्जिस्ट करेगा लैक्टिम में, और ये लैक्टिम फॉर्म है।
इनोल फॉर्म है, ठीक है। अब हमारे एडिनिन है, अगर आप यहाँ पिछले डायग्राम में हम जाएं, एडिनिन ये आप देख सकते हैं, इसमें कोई ऑक्सो ग्रुप आपको नज़र आ रहा है? नहीं आ रहा, तो ये हमारा टोटोमेरिक फॉर्म शो नहीं करेगा, एग्जिबिट एग्जिस्ट नहीं करेगा टोटोमेरिक फॉर्म। लेकिन इसमें भी है, इसमें भी आप देख सकते हैं प्रेजेंट है, तो ये टोटोमेरिक फॉर्म शो करेंगे। अब आ जाते हैं sugars of nucleic acid. Sugars of, ये हमारा सेकंड वाला, मैंने अभी शुगर्स ऑफ न्यूक्लिक एसिड क्या होते हैं, फाइव कार्बन मोनोसेक्राइड्स जो पेंटोज होते हैं वो भी न्यूक्लिक एसिड में पाए जाते हैं। ये डी राइबोस और डी टू डी ऑक्सी राइबोस, यहाँ मैंने डायग्राम ये इस, इस बनाया है इसका, तो आप देख सकते हैं ये हमारे किस में पाया जाता है, ये हमारे डी राइबोस जो है हमारे आरएनए में पाया जाता है, और ये जो डी ऑक्सी राइबोस है ये डीएनए में पाया जाता है। जस्ट डिफरेंस इसमें क्या है कि इसमें कार्बन नंबर सेकंड पे जो है ना ओ प्रेजेंट है और इसमें जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है, और यहाँ पे जो है नंबर कार्बन टू में ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है। जस्ट इसीलिए डीऑक्सीराइबोज जो कि डीएनए में है और डी राइबोज जो कि आरएनए में प्रेजेंट है। अब आ जाते हैं ये जो बाइंडिंग ऑफ न्यूक्लियोटाइड कंपोनेंट्स है। अब देखें जो हमारे ये क्या है, प्यूरिन है। प्यूरिन की नंबरिंग हमेशा वन टू नाइन होती है, ठीक है, और ये हमेशा एंटी क्लॉकवाइज इनकी नंबरिंग होती है। ये वन टू नाइन है इनकी नंबरिंग। और अगर पैरामिडीन की देखें तो उसकी आ, उसकी नंबरिंग क्या होगी, वन टू सिक्स पैरामिडीन्स की नंबरिंग, ठीक है। और जो हमारे राइबोस की बात करें तो उसमें जो हम कार्बन के जो एटम्स होंगे आ, मतलब नंबरिंग होगी, उसे हम लोग प्राइम से शो करेंगे, prime one to prime five, okay. तो ये हमारे शो किए। अब इनके बीच नाइन, इस नाइट्रोजन, ये जो नाइट्रोजन है, ये नंबर नाइन वाला कार्बन नाइट्रोजन, नाइट्रोजन नाइन जो है इसके साथ लिंकेज बनाएगा, बॉन्ड बनाएगा, तो हम उसे बोलेंगे बीटा एन ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। ये बॉन्ड बनेगा, इन, इनके दरमियान भी बॉन्ड ऐसे ही बनेगा, लेकिन ये क्या होगा, वन होगा नाइट्रोजन का, पैरामिडीन्स का, और ये जो है कार्बन का राइबोस जो है उसके कार्बन नंबर वन, वन के साथ बॉन्ड बनेगा। और यहाँ पे अगर देखें आप, जो ये फाइव प्राइम है, मोस्टली यहाँ पे एस्ट्रिफिकेशन होती है, ठीक है, कभी-कभी नंबर थर्ड पे भी होती है, लेकिन मोस्टली जो है ना फाइव पे होती है। और हमारे पास ये ए एम पी का मतलब होता है prime prime five monophosphate, A M P का मतलब होता है, सॉरी, जो ए एम पी का मतलब होता है एडिनोसिन प्राइम फाइव मोनोफॉस्फेट, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे मतलब प्राइम फाइव को शो नहीं करते हैं, बस ए एम पी का मतलब ही है एडिनोसिन प्राइम फाइव मोनोफॉस्फेट। लेकिन कभी मैंने आपको बताया कि नंबर थर्ड पे भी, कार्बन नंबर थर्ड पे भी एस्ट्रिफिकेशन होती है, तो हम उसमें जो है प्राइम थ्री ए एम पी लिखेंगे ज़रूर। और ये हमारे पास जो है प्यूरिन की, प्यूरिन की लिंकेज है, बाइंडिंग है, और ये हमारे पास पैरामिडीन की है। तो ये हमारे पास आज का लेक्चर था, पार्ट वन है ये। बाकी जो मैं आपको समझाऊंगी वो अपने पार्ट सेकंड लेक्चर में समझाऊंगी। I hope आपको समझ आया हो। Thank you.